यदि हमारे नसों में बैड कॉलस्टॉल जम जाता है तो उसके क्या-क्या संकेत होते हैं और हमें क्या-क्या समस्याएं होती हैं इसके सम्मध में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ आप उस वीडियो को काफी ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं और उसमें बहुत से लोगो कुलली इस्तेमाल करेंगे तो आपकी नसों में जो बैड कॉलस्टॉल जमा है वह बहुत जल्दी कम होता है तो इसलिए वीडियो को आपको बिल्कुल भी इसकिप नहीं करना है और अंतक जरूर देखना है यदि जानकारी अच्छी लगे तो इसे उन लोगों के पास जरू हुआ है तो घरेलू रूप से उसका क्या-क्या इलाज आप कर सकते हैं सबसे पहला जो तरीका है वह हल्दी हां हल्दी के बारे में हमने आपने सुनाई होगा हल्दी हमारे खाने के स्वाद को बढ़ा देती है साथ में और गुणों से भी भरपूर होती है हल्दी में मौज गिरिंटी ज्यादा तर लोग हम लोग अपने वजन को कम करने के लिए प्रियोग करते हैं लेकिन साथ में ऐसे तत्वी पाए जाते जो बैड पॉलस्ट्रोल को कम करते हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और नेक्स तीसरा तरीका है लहसुन जो कि हमें कई गंभीर ब साथ को कम करता है और गुड़ कोलश्टोल को बढ़ाता है नेक्स्ट इंपोर्टेंट तेल्शी के बीज अलसी में लीनोनिक एसिड और ओमेगा थि फैटी एसिड होता है साथ में अन्य पोसक तत्वी होते हैं जो कि एल डील बैड को कम करता है अप ऐलसी का सेवन पाउड ओमेगा 3 fatty acid होता है जो कि bad cholesterol को कम करता है साथ में आपकी दिल की सेहत को भी बहुत अच्छा रखता है next important आप सूखा या हरा धनिया का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि cholesterol को कम करने के लिए एक रामवार इलाज की तरह प्रियोग करते हैं यदि आप नियमित रूप से इसका सेवन करेंगे तो bad cholesterol को आपको कम करेंगा साथ में good cholesterol को यह बढ़ाता है इसे आप हर दिन एक चम्मच आपको धनिया लेना है और या फिर आप धनिया पाउडर आप ले सकते हैं उसे दो मेंट पानी में उबालिएगा और उसके बाद उसे पीने से यह आपके लिए काफ ज्यादा फायदे मंद होता है और आपके bad cholesterol को बाहर निकलता है आप इसमें एक चम्मच आवला पाउडर गुंगुरे पानी के साथ इस्तेमाल करेंगे तो यह काफी ज्यादा फायदे मंद होगा और नेक्स्ट इंपोर्टेंट जो आठमा तरीका वह सेव का सिर्का आप को बिज रात को एक ग्लास पानी में एक चम्मच डाल दीजेगा और सुबह खाली पेट उन दानों को चबा चबा कर खाना साथ मुस पानी को भी पीना है तो यह भी आपके bad cholesterol को तेजी से कम करता है और दसमा और लाश तरीका है आपका सहत का प्रियोग आप एक ग्लास आपको गुनगुना पानी लेना है और उसमें आदा नीभू का रस डालिएगा और आदा उसमें सेव का सिर्का डालिएगा इससे आप रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो यह आपके blood cholesterol को बहुत जल्दी कम करता है कोई भी देशी नुखाय आयरवृदिक नुसकाय किसी भी दवा लगी होगी जानकारी अच्छी लगी हो और अब मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो प्ली चैनल को सब्सकाइब भी कर लीजिएगा नसों में बैट कोलस्टोल जदी जम जाता है तो हमें क्या-क्या समस्या होती है उसके संबंद में यह आप उपर वाली वीडियो देखिए